हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे यण संधि। यदि पहले शब्द के अंत में ई ई, उ ऊ तथा री हो और दूसरे शब्द के आरंभ में कोई भी अन्य स्वर हो तो दोनों के मेल से क्रमशः य, व तथा र हो जाता है तो इसे यण संधि कहते हैं। जैसे ई ई प्लस कोई भी अन्य स्वर के योग से य बनता है। एग्जाम्पल देखिए, अति प्लस अधिक अत्यधिक। इसमें पहले शब्द के अंत में ई स्वर आ रहा है और दूसरे शब्द के आरंभ में अ स्वर आ रहा है, तो ई प्लस अ के योग से य बन रहा है, तो यहाँ पे यण संधि होगी। इसी तरीके देखिए, नदी प्लस अर्पण, इसमें ई स्वर आ रहा है और इसमें अ स्वर आ रहा है, तो इन दोनों के योग से य बन रहा है, तो यहाँ पे भी यण संधि होगी। इसी तरह देखिए, उ उ प्लस कोई भी अन्य स्वर आए और तो इनके योग से व बनता है। देखिए एग्जाम्पल, अनु प्लस इत, पहले शब्द के अंत में उ स्वर आ रहा है और दूसरे शब्द के आरंभ में ई स्वर आ रहा है, तो उ प्लस ई के योग से व बन रहा है। सु प्लस आगत, पहले शब्द में उ आ रहा है और दूसरे शब्द के आरंभ में आ स्वर आ रहा है, तो उ प्लस आ के योग से वा बन रहा है, तो यहाँ पे भी यण संधि होगी। इसी तरह देखिए, री प्लस कोई भी अन्य स्वर हो तो इसके योग से र बनता है। जैसे देखिए एग्जाम्पल, मात्र प्लस आनंद, इसमें पहले स्वर के अंत, पहले शब्द के अंत में री स्वर आ रहा है और दूसरे शब्द के आरंभ में आ स्वर आ रहा है, तो री और री प्लस आ स्वर के योग से र बन रहा है, तो यहाँ पे भी यण संधि होगी। इसी तरह देखिए, पितृ प्लस आज्ञा, पहले शब्द के अंत में री आ रहा है और दूसरे शब्द के आरंभ में आ स्वर आ रहा है, तो री प्लस आ स्वर के योग से र बन रहा है, तो यहाँ पे भी यण संधि होगी। तो आपको यण सन्धि को पहचानने से, पहचानने के लिए देखना होगा कि य, व, र के पहले आधा शब्द आए तो वहाँ पे यण संधि होती है। जैसे देखिए, य से पहले आधा स्वर आ रहा है, य से पहले आधा शब्द आ रहा है और य से पहले आधा शब्द आ रहा है। इसी तरह देखिए, व से पहले आधा शब्द आता है तो यहाँ पे क्या होता है, यण संधि होती है। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में अयादि संधि के साथ।